हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे एक कच्चे आलू से एक बहुत ही बढ़िया टेस्टी हेल्दी नाश्ते की recipe. ये एक ऐसी recipe है जिसे बनाने में लगेगा सिर्फ 10 मिनट का टाइम। आप ना सुबह उठ के इस recipe को फटाफट से बना सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, breakfast में खा सकते हैं। काफ़ी हेल्दी है, काफ़ी टेस्टी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम यहाँ पर एक कच्चे आलू ले रहे हैं और एक आलू से ना काफ़ी सारे नाश्ते आपका बन के तैयार होगा। अगर आपको ज़्यादा मात्रा में बनाना है तो आप ज़्यादा आलू ले सकते हैं। तो सबसे पहले आलू को हम इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे। तो ये छोटे साइड वाली ग्रेटर जो है उसमें हमने किया है, इससे जो है आपका काम आसान हो जाएगा। और इसे ना पानी में ही करनी है, नहीं तो आलू जो है वो एकदम से काले पड़ जाते हैं। तो इसीलिए आपको ना इसे पानी में रख कर ही इस तरीके से करनी है ताकि आलू जो है काला ना पड़े। तो ये देखिए हमने एक आलू को अच्छे से ग्रेट कर ली है। अब आलूओं को ना एक बार और अच्छे से हम धो लेंगे ताकि इसमें जो भी स्टार्च है वो निकल जाए और फिर इसे ना हम छान लेंगे अच्छे से। तो मैंने ना एक वो चाय वाली छलनी से ना इसे छान लिया है अच्छे से, जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो निकाल दिया है। तो ये देखिए आलू हमारा इस तरीके से तैयार हो गया है। तो अब ना इसमें थोड़ी सी मसाले ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला हम नाश्ते में बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, कम मसाले में बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बनता है। तो ये देखिए हमने जो है पहले डाला है नमक, तो नमक स्वाद अनुसार ही डालनी है आपको। आधे छोटे चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधे छोटे चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ी सी डालेंगे हम हल्दी पाउडर और एक टुकड़ा नींबू को ना इस तरीके से और उसका रस जो है हम निकाल के डाल देंगे। इससे ना बहुत ही बढ़िया चटपटा हमारा नाश्ता बनेगा। अब ना सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस नाश्ते में ना आप मसाला जो है अपनी पसंद अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर कम मसालों में मैं जब भी बनाती हूँ बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आलू को हमने बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अब एक पैन में हम डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाते हैं हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल। तिल को हल्का सा चटकने देंगे। जैसे ही तिल हमारा हल्का सा फ्राई होते हैं हम इसमें डाल देंगे आलू को। तिल को आपको जलाना बिल्कुल नहीं है, अगर तिल जल जाएँगे तो इसका जो टेस्ट है ना वो एकदम कड़वा हो जाते हैं, इसीलिए इस बात का आपको ध्यान रखनी है। अब कम फ्लेम पे ना हमें कम आंच पे आलूओं को अच्छे से भूनते जाना है ताकि आलू जो है वो जल्दी से पक जाए। आलू को हमने ग्रेट करके डाला है, इसीलिए इसे पकने में बहुत ही कम वक्त लगता है। और ये देखिए आलू जो है हमारा बढ़िया से पक चुका है। बहुत ही कम वक्त में आलू बन के जो है तैयार हो जाते हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे करीब डेढ़ कप पानी, मतलब एक कप और आधा कप से थोड़ा सा कम पानी हमने इसमें डाला हुआ है। अब आलू को ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को इस वक्त थोड़े से हाई कर देंगे ताकि पानी में जल्दी से उबाला जाए।
और जैसे ही पानी में उबाल आ जाते हैं, हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डालेंगे आधा कप सूजी। मतलब करीब डेढ़ कप पानी में हमने आधा कप सूजी डाला हुआ है, क्योंकि इसमें जो है आलू है और आलू भी थोड़ा सा पानी जो है सोख करेगा, इसीलिए हमने एक कप से थोड़ा ज़्यादा पानी डाला है। अब ना हम इसे लगातार चलाते जाएँगे। सूजी को पकने में बहुत ही कम वक्त लगते हैं। जैसे जैसे आप इसे चलाते जाएँगे वैसे वैसे ये गाढ़े होते जाएँगे और फिर ना ये एकदम डो की फॉर्म में आ जाते हैं। तो जैसे ही ये एकदम कढ़ाई छोड़ने लगे, आपको समझ जाना है कि सूजी जो है अच्छे से पक चुके हैं। तो ये देखिए हमारा भी सूजी जो है वो बढ़िया से पक चुके हैं, क्योंकि ये ना एकदम क्लीन हो गया है कढ़ाई हमारा और ये भी एक कढ़ाई छोड़ने लगा है बढ़िया से। तो इस वक्त ना हम जो है गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे हल्का सा फैला देंगे ताकि सूजी हमारा जल्दी से ठंडा हो जाए। जब सूजी ठंडा होगा तब जाके हमें आगे का काम करना है।
इधर हमने एक प्लेट में एक चम्मच ऑयल डाला है और इसे ना थोड़ा सा प्लेट में इस तरीके से लगा लेंगे ताकि सूजी जब हम इसमें रखें तो सूजी हमारा चिपके ना। तो इसके लिए थोड़ा सा तेल आपको ज़रूर प्लेट में लगानी है। अब सूजी हल्का सा ठंडा हो गया है तो इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में और अब ना हम इसे बढ़िया से गूँथ लेंगे। तो पहले चम्मच से थोड़ा सा फैला दिया है और देख लेते हैं ये ठंडा कितना हुआ है। अगर ज़्यादा गर्म है तो इसको हाथ बिल्कुल ना लगाए, इसको हल्का सा ठंडा होने दीजिए और पूरा ठंडा भी आपको इसे नहीं करनी है। अगर ये पूरे तरीके से ठंडा हो जाएँगे तो आपका नाश्ता ठीक से नहीं बन पाएगा। तो हल्के गर्म में ही आपको जो है इसका डो तैयार करनी है। तो दोबारा से हम इसे बढ़िया से इस तरीके से मिक्स करेंगे। इससे सूजी और भी बढ़िया नरम हो जाएँगे और एकदम सॉफ्ट सा हमारा नाश्ता बनेगा। तो इस तरीके से ना अच्छे से हमें सूजी को मिक्स करना है और एक सॉफ्ट सा डो हमें तैयार करके रखना है।
ये देखिए हमारा भी डो बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब इसे रख देंगे हम और हाथों को ना साफ़ कर लेते हैं। और हाथों में थोड़ा सा आपको ऑयल लगा लेनी है नाश्ता बनाने के लिए। आप चाहे तो पानी भी लगा सकते हैं। इससे क्या है कि ये जो सूजी है ये चिपकेगा नहीं। अब इसको आपको शेप देनी है। तो शेप देने के लिए आप अपनी पसंद अनुसार कोई भी शेप दे सकते हैं। तो मैं ना थोड़ी सी लंबाई में इस तरह का शेप दे रही हूँ। मुझे ये शेप बहुत पसंद आते हैं, इसीलिए मैं यही दे रही हूँ। आपको जो भी शेप साइज़ पसंद है आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से नाश्ता हमारा जो है बन के तैयार हो जाते हैं। और ऐसे ही हमें सारे नाश्ते को बना के पहले तैयार कर लेनी है। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस नाश्ते को घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको नाश्ता कैसा लगा। मुझे आपके कमेंट्स का बहुत इंतज़ार रहते हैं, सो प्लीज़ कमेंट्स करना मत भूलिएगा। ये देखिए इस तरीके से जो है हमने नाश्ते को बना के तैयार कर लेनी है और ये हमने सारा नाश्ता जो है बना के तैयार कर लिया है।
तो एक आलू से और आधा कप sooji से आप देख सकते हैं कितना सारा नाश्ता बना है। अब नाश्ते को थोड़ा सा डिज़ाइन देने के लिए मैं ये बीटर इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके ऊपर रख के ना हल्का सा इस तरीके से चला देने से बहुत बढ़िया निशान इसमें आ जाते हैं। तो आप ना इसे कोई भी डिज़ाइन से बना सकते हैं, आप कुछ भी नहीं करेंगे तो भी ये नाश्ता बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो इस तरीके से मैं जो है इसमें एक डिज़ाइन बना रही हूँ और बहुत ही प्यारा लग रहा है ये देखने में, देखिए इस तरीके से, और एकदम फटाफट हो भी जाते हैं। आप इसमें अपनी पसंद का कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं, चाकू से भी बहुत बढ़िया डिज़ाइन हो जाते हैं, या फिर आप इसको ऐसे ही रख देंगे तो भी ये बहुत सुंदर लगता है। तो मैंने थोड़ा सा डिज़ाइन इसमें डाल दिया है और ऐसे ही सारे को ना हम पहले तैयार कर लेंगे। तो अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। एक पैन में हम डाल रहे हैं दो चम्मच ऑयल, रिफाइंड ऑयल हमने ली है, आप कोई सा भी ऑयल इसमें ले सकते हैं। और जैसे ही ऑयल हमारा हल्का सा गर्म हो जाते हैं, हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई के दाने, जिसे हम काला सरसों भी कहते हैं, वो हम इसमें डाल देंगे। हल्का सा चटकने देंगे, गैस की फ्लेम को एकदम कम कर देनी है। अब नाश्ते को हमें इसमें डाल देनी है। तो एक एक करके ना हम सारे नाश्ते को इसमें डाल देंगे। गैस ऑन है इसीलिए एक बार चला लेते हैं इस तरीके से, नहीं तो जो हमारा सरसों है ना वो थोड़ा ज़्यादा जो है फ्राई हो जाएंगे। अब बाकी के नाश्ते को हम इसमें डाल देंगे। ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर, इससे क्या है देखने में सुंदर लगता है और साथ में थोड़ा सा जो नाश्ता है हमारा वो चटपटा भी बन जाते हैं, क्योंकि हमने इसमें मिर्च नहीं डाले हैं। तो इसमें थोड़ा सा अगर आप लाल मिर्च डालेंगे तो नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसे ना हम इस तरीके से हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। एक्चुअली कढ़ाई जो है ना वो थोड़ा ज़्यादा ही छोटा हो गया है, थोड़ी बड़े कढ़ाई में आपको इसे बनाना है। मैं छोटे कढ़ाई में बना रही हूँ इसलिए हल्का सा मुझे दिक्कत हो रहा है इसे अलट पलट करने में, तो हल्के हाथों से मैं इसे जो है मिक्स कर रही हूँ। आप ना जब भी बनाएं या तो आप दो बार में बनाएं या फिर कोई बड़ी कढ़ाई में इसे बनाएं, तब आपको एकदम आसानी से आप इसे पलट पाएंगे। तो हल्के हाथों से देखिए एक दो बार मैं इसको पलट रही हूँ। थोड़ी थोड़ी देर में अगर आप इसे पलटेंगे तो सभी तरफ बराबर से क्रिस्पी बनेंगे। तो इसी तरीके से देखिए मैंने इसे दो मिनट तक अच्छे से अलट पलट करते हुए जो है फ्राई किया है। एकदम कम तेल में आपका ये नाश्ता जो है बनके तैयार हो जाते हैं। काफ़ी हेल्दी है, टेस्टी है। इस नाश्ते को घर पर ज़रूर ट्राई करें। और ये देखिए नाश्ता हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। आपको इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि आलू sooji दोनों ही पहले से पके हुए हैं, इसीलिए बस आपको जो है इसका ऊपर की जो परत है उसे क्रिस्पी बनाना है। और दो से तीन मिनट में ये नाश्ता हमारा जो है एकदम तैयार हो जाते हैं। तो देखिए हमारा भी ये नाश्ता अभी बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसे हम किसी बड़े प्लेट में निकाल लेते हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपने यहाँ तक मेरी वीडियो को देखा है तो आपको थोड़ा बहुत तो पसंद आया ही होगा। सो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। आपकी एक लाइक से मुझे बहुत सपोर्ट मिलते हैं, सो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा। और अगर आप आ, मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मेरी चैनल में ना इस तरह की काफ़ी सारी टेस्टी और हेल्दी recipes है। अगर आप देखेंगे तो आपको ना वो भी बहुत पसंद आएंगे। सो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। तो ये देखिए नाश्ते को हम हल्का सा इस तरीके से फैला रहे हैं। अब इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ी सी मैगी मसाला, करीब आधा पैकेट मैगी मसाला हम इसके ऊपर डालेंगे। इससे ना बहुत बढ़िया टेस्ट आते हैं। और आपको ना ये मसाला गर्म में ही डालनी है, ठंडा होने पे नहीं डालनी है। तो ये अभी काफ़ी गर्म है तो इसके ऊपर मैं इसे डाल रही हूँ। और मसाला डालने के बाद आपको हल्का सा इस तरीके से इसे मिक्स कर लेनी है ताकि बराबर से सब में मसाला का कोट हो जाए। बहुत ही टेस्टी लगता है ये नाश्ता। आप इस नाश्ते को जब भी बनाएंगे तो आपको ना इसका स्वाद आप भूल ही नहीं पाओगे, इतना टेस्टी ये बनेगा। तो नाश्ता बिल्कुल तैयार है, चलिए इसे अभी सर्व कर लेते हैं। आप इस नाश्ते को ना बच्चों की लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। काफ़ी हेल्दी नाश्ता है और बच्चों को इस तरह का नाश्ता बहुत पसंद आते हैं। एकदम सॉफ्ट वाला नाश्ता है, ठंडा भी हो जाएगा तब भी बच्चे बड़े शौक से खाएंगे। और घर में कोई बुज़ुर्ग है तो उनको भी ये नाश्ता बहुत पसंद आएंगे। मतलब बच्चे बड़े सबके लिए एक परफेक्ट नाश्ता है। breakfast हो या लंच, सभी में आप इस नाश्ते का इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब जब भी आपको भूख लगे सिर्फ 2 चीज़ों से आप इस नाश्ते को बना के खा सकते हैं। आपकी हेल्थ भी बढ़िया रहेंगे और साथ में आपका भूख भी मिटेंगे। तो है ना एक बहुत ही बढ़िया recipe. तो चलिए इसी के साथ ही आज विदा लेते हैं और फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Good bye and take care.